नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त रावनियास्वामी दिल्ली पुलिस से दोस्तों ये वीडियो मैंने किसी खास मकसद के लिए बनाया है अभी वर्तमान में दिल्ली में दिल्ली पुलिस मोस्टेबल की एक्जाम चल रही है बहुत सारे बच्चे हैं जो दिल्ली से बार के होते हैं और दिल्ली में एक्जाम देने आ रहे हैं लेकिन उनके पास कहीं ठेरने की रुकने की व्योस्ता नहीं है सर्दी का थोड़ा मोसम है तो मैंने 2-3 दिन से देख रहा हूँ है कि बच्चे रोड़ों पे बैठे हुए हैं पुरी रात इंचार करते हैं सुबह एक्जाम देने के लिए तो दोस्तों मुझे भी मेरे 15 साल पहले का एक टाइम याद आ गया जब मैं भी रोड़ पे बैठा हुआ था एक्जाम देने के लिए उस टेम मेरे पास भी कोई ऐसी स्वीदा नहीं थी इस वेज़े से मैंने एक योजना बनाई है क्योंकि हमने तो एक परिशानी जेली है मैं चाहता हूँ कि किसी बच्चा जिसकी मैं मदद कर सकता हूँ वो बच्चा ऐसी परिशानी ना जेले इसके लिए मैंने पालम में जो दोडा को अब स्टेंड से मातर आठ किलोमेटर दूर है पालम द्वार का साइड है वहाँ भी मैंने एक रहने के लिए होटल का व्योस्ता की है वहाँ रहने खाना बिलकुल निशुल्ख है जो एक्जाम बच्चे देने आएंगे उन बच्चों के लिए बिलकुल निशुल्ख है वह आराम से एक दिन पहले मुझे फोन करें आएं और आराम से रुके और सुबह आराम से फ्रेस्मेंट से एक्जाम देने जाएं ताकि उनका एक्जाम भी अच्छा होगा और सलक्षन होगा तो मैं चाहता हूँ यह मेरी व बच्चों के लिए सेर करें उन बच्चों तक पहुंचाएं जो बच्चे इसका लाब उठा सकें किरप्या करके मेरी वीडियो को ज्यादा ज्यादा बच्चों तक पहुंचाने करें धन्यवाद